नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Cm Hemant ने 827 शिक्षकों को सौंपा नियुक्ति पत्र। Jharkhand में अब तक सरकारी स्कूलों की बदहाली की तस्वीर सामने आती थी। भवनों तो आलीशान है, उस शिक्षा के मंदिर में बच्चों के भविष्य गढ़ने वाले शिक्षक ही नहीं हैं, लेकिन Jharkhand की हेमंत सोरेन सरकार में लगातार नियुक्ति दी जा रही है। इससे राज्य के सभी विभागों में खाली पड़े पद भरने लगे हैं। इसी कड़ी में Ranchi के मोराबादी स्थित स्वर्गीय रामदयाल मुंडा मैदान में कार्यक्रम आयोजित कर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने 827 माध्यमिक शिक्षकों को नियुक्ति पत्र दिया। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सांकेतिक तौर पर अपने हाथों से 24 शिक्षकों को नियुक्ति पत्र सौंपा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने इस अवसर पर स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा तैयार जे गुरुजी ऐप को भी लॉन्च किया है। इस ऐप के जरिए राज्य के सरकारी विद्यालयों के विद्यार्थी डिजिटल कंटेंट के साथ ऑडियो वीडियो माध्यम से विद्यालय के अलावा अपने घर में भी पढ़ाई कर सकते हैं। Cm Hemant ने कहा है कि राज्य में बड़े पैमाने पर नियुक्तियों की प्रक्रिया जारी है। कई विभागों में नियुक्ति हो चुकी है तो कई पदों के लिए नियुक्ति प्रक्रिया चल रही है। यह सिलसिला आगे भी जारी रहेगा। आंगनबाड़ी सेविका सहायिका को पाँच महीना से वेतन का इंतजार। Jharkhand के समाज कल्याण विभाग में आंगनबाड़ी सेविका सहायिका आधा मानदेय पर काम कर रही है। संविदा के आधार पर कार्यरत आंगनबाड़ी सेविका सहायिका अपने दायित्वों का निरंतर निर्वहन करती जा रही है। इसके बावजूद उन्हें पाँच महीने से आधा मानदेय मिल रहा है। इससे आर्थिक संकट उत्पन्न हो गया है। हाल यह है कि उनको दुकानदार भी राशन देने से इनकार कर रहे हैं। उनको बच्चों की पढ़ाई और घर गृहस्थी चलाने में काफ़ी परेशानी हो रही है। बता दें, आंगनबाड़ी सेविका सहायिका लगातार अपने विभाग से बकाया मानदेय के भुगतान की गुहार लगा रही है, बावजूद नतीजा शून्य है। उनका कहना है कि नवरात्र शुरू हो चुका है, नौ दिन बाद दुर्गा पूजा होगा, उसके बाद दिवाली और छठ भी आएगा। ऐसे में हम लोग आधा मानदेय के साथ कैसे दुर्गा पूजा मनाएंगे। फसल राहत में मात्र 29 प्रतिशत किसानों ने दिया आवेदन। Jharkhand राज्य फसल राहत योजना के तहत आवेदन की तिथि 15 अक्टूबर को समाप्त हो चुकी है, लेकिन राज्य के किसानों में फसल राहत योजना को लेकर रुचि नहीं दिख रही। आलम यह है कि अभी तक राज्य के महज 29 प्रतिशत किसानों ने फसल राहत योजना के लिए आवेदन किया है। यह स्थिति तब है जब इस योजना के तहत आवेदन की तिथि दूसरी दफा बढ़ाकर 15 अक्टूबर की गई। बता दें, योजना के तहत आवेदन की प्रक्रिया 1 अगस्त को शुरू की गई थी। वहीं आवेदन की अंतिम तिथि 30 सितंबर निर्धारित थी, जिसके बाद में बढ़ाकर 15 अक्टूबर किया गया। बावजूद इसके अभी राज्य में निबंधित कुल पैंतालीस लाख चालीस हज़ार सात सौ सैंतीस किसानों में से महज तेरह लाख सात हज़ार दो सौ अठासी किसानों ने ही फसल राहत के लिए आवेदन किया है।
भाजपा अध्यक्ष बाबूलाल ने स्पीकर को भेजा पत्र। Jharkhand भाजपा अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो को पत्र भेजकर अमर कुमार बाउरी के विधायक दल नेता चुने जाने और जेपी पटेल को सचेतक बनाए जाने की जानकारी दी है। विधानसभा सचिवालय को सोमवार की शाम को यह पत्र प्राप्त हुआ है। चंदन कियारी के विधायक अमर कुमार बाउरी को नेता प्रतिपक्ष और मांडू के विधायक जयप्रकाश भाई पटेल को सचेतक के रूप में मंगलवार को अधिसूचना जारी हो सकती है। बता दें, बाबूलाल मरांडी की तरफ से स्पीकर को भेजे गए पत्र में भाजपा के 25 विधायकों के हस्ताक्षर हैं। मालूम हो कि रविवार को देर शाम Jharkhand भाजपा अध्यक्ष ने अमर कुमार बाउरी के विधायक दल नेता और जेपी पटेल के सचेतक बनाए जाने के निर्णय की घोषणा की है। भाजपा में मिलन समारोह, कई सेवानिवृत्त अधिकारी हुए शामिल। चुनाव नजदीक आते ही राजनीतिक दल हाई प्रोफाइल लोगों को शामिल करने में जुट गए हैं। इसके तहत भारतीय जनता पार्टी कार्यालय में मिलन समारोह का आयोजन किया गया। सोमवार को भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी की मौजूदगी में हुए मिलन समारोह में कोल्हान प्रमंडल के पूर्व आयुक्त सेवानिवृत्त आईएएस अधिकारी विजय कुमार सिंह अपने समर्थकों के साथ बीजेपी में शामिल हुए। इस मौके पर भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने विजय कुमार सिंह को पार्टी की सदस्यता ग्रहण कराई। वहीं विजय कुमार सिंह के साथ भाजपा की सदस्यता ग्रहण करने वालों में सेवानिवृत्त राज्य अग्निशमन अधिकारी सुधीर कुमार वर्मा, सेवानिवृत्त जिला न्यायाधीश जी के दुबे, पूर्व पुलिस उपाधीक्षक ललन ठाकुर सहित Jharkhand मुक्ति मोर्चा और आजसू के कई कार्यकर्ता शामिल थे। कृषि मंत्री से शिकायत, डीलर हर महीने पाँच किलो कम अनाज देता है। कांग्रेस आला कमान के निर्देश पर हेमंत सोरेन सरकार में शामिल कांग्रेस कोटे के मंत्रियों की जन सुनवाई का दूसरा चरण पूरा हो गया। सोमवार को पार्टी के प्रदेश कार्यालय में कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने फरियादियों की शिकायतें सुनी और संबंधित पदाधिकारियों को समाधान का निर्देश दिया। सोमवार को हुई जन सुनवाई में राज्य के अलग अलग इलाके से फरियादी अपनी शिकायतें लेकर पहुंचे थे, जिसमें ट्रांसफार्मर लगवाने, हरमू नदी को अतिक्रमण मुक्त करवाने, राशन डीलर की बेईमानी और हर महीने के राशन में पाँच किलो कम अनाज देने की शिकायत अधिक रही। बता दें, राज्य के अलग अलग क्षेत्र से कांग्रेस के प्रदेश कार्यालय पहुंचे आम लोगों की शिकायतें सुनने के बाद ज़्यादातर मामले में मंत्री बादल पत्रलेख ने मौके पर ही पदाधिकारियों को फोन कर समस्याओं का समाधान कराने की कोशिश की है। Ranchi में पशु तस्करों के खिलाफ पुलिस की बड़ी कार्रवाई। राजधानी में पुलिस ने पशु तस्करों के खिलाफ कार्रवाई की है। पुलिस ने तिरपन मवेशी लदे तीन पिकअप वैन को जब्त किया है। दो लोगों को भी पकड़ा गया है। यह कार्रवाई कांके थाना क्षेत्र में की गई है। बता दें कि कांके थाना क्षेत्र के होंसिर गांव में पुलिस ने ग्रामीणों की सूचना पर कार्रवाई की है।
इसमें पुलिस ने तिरपन मवेशी जब्त किए, जो तीन पिकअप वैन लदे थे। पुलिस ने मामले में दो लोगों को हिरासत में भी ले लिया है। हिरासत में लिए गए लोगों से पूछताछ की जा रही है। इसके अलावा जब्त मवेशियों को सुरक्षित स्थान भेजने की तैयारी की जा रही है। गौरतलब है कि पुलिस की लगातार कार्रवाई के बाद भी पशु तस्कर तस्करी से बाज नहीं आ रहे। एरिया बदल बदल कर वो पशु तस्करी में लगे हुए हैं। बाल सुधार गृह में शुरू होंगे जागरूकता कार्यक्रम। झालसा के निर्देश पर झालसा द्वारा 100 डेज आउटरीच कैंपेन के तहत जिले भर में अकेले नहीं हम कार्यक्रम चलाया जा रहा है। इसके तहत लोगों को जागरूक किया जा रहा है। सोमवार को डालसा के सचिव राकेश रंजन ने बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा होटवार का निरीक्षण किया। साथ ही विधिक जागरूकता कार्यक्रम का भी आयोजन किया गया। आयोजन में सभी विचाराधीन बंदियों को वैधानिक जानकारी दी गई। राकेश रंजन ने कहा है कि अगर किसी बंदी को वैधानिक मदद की आवश्यकता है तो वो डालसा से संपर्क करे। इस दौरान कारापाल नसीम एवं केंद्रीय कारा के कर्मचारी उपस्थित थे। 28 अक्टूबर को बाबूलाल की संकल्प यात्रा का भव्य समापन। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी की राज्यव्यापी संकल्प यात्रा का समापन आगामी 28 अक्टूबर को हरमू मैदान Ranchi में होगा। यात्रा के संयोजक एवं प्रदेश महामंत्री सह मुख्यालय प्रभारी प्रदीप वर्मा ने यह जानकारी दी है। उन्होंने बताया है कि राज्य के सभी इक्यासी विधानसभा क्षेत्र में जाकर जनता से सीधा संवाद स्थापित करने का उद्देश्य था। प्रदेश अध्यक्ष की संकल्प यात्रा जनता के अपार समर्थन से जन संकल्प यात्रा में बदल गई। अब तक इकहत्तर विधानसभा क्षेत्र में यह यात्रा आठ चरणों में संपन्न हो चुकी है। बरसात के मौसम में भी लोग जनसभाओं में भाग लेने आए। अभी दशहरा के कारण यात्रा अवकाश पर है। समापन कार्यक्रम में छह विधानसभा क्षेत्र Ranchi, हटिया, कांके, मांडर, खिजरी और तमाड़ विधानसभा क्षेत्र की संयुक्त सभा होगी। नक्सली संगठन टीएसपीसी के कमांडर महेश्वर गिरफ्तार। पलामू पुलिस ने प्रतिबंधित नक्सली संगठन टीएसपीसी के कमांडर महेश्वर राम को गिरफ्तार कर लिया है। गुप्त सूचना के आधार पर हरिहरगंज थाना क्षेत्र से इस नक्सली कमांडर की गिरफ्तारी हुई है। बताया जाता है कि इलाके में पैठ बनाने के लिए टीएसपीसी वारदात को अंजाम देने की फिराक में था। इसी क्रम में उसके कमांडर को गिरफ्तार कर पुलिस ने बड़ा झटका दिया है। पुलिस फिलहाल गिरफ्तार नक्सली कमांडर से पूछताछ कर रही है। प्रतिबंधित नक्सली संगठन टीएसपीसी के कमांडर महेश्वर राम इलाके में अपनी पैठ बनाने के लिए पहचान छुपाकर काम करता था। इसके लिए वो कई छंद नाम का इस्तेमाल करता था।
Jharkhand में जल जंगल जमीन की लूट, सीएम कराए उच्च स्तरीय जांच। Jharkhand सरकार की समन्वय समिति के सदस्य एवं प्रदेश कांग्रेस कमेटी के कार्यकारी अध्यक्ष बंधु तिर्की ने कहा है कि Jharkhand में जल जंगल जमीन की लूट मची है। बंधु तिर्की ने कहा है कि फर्जी दस्तावेज तैयार कर अवांछित तत्व उसका दुरुपयोग करते हुए जमीन घोटालों में संलिप्त हैं। जमीन घोटालों में संलिप्त लोग उच्च न्यायालय एवं अन्य अदालतों को भी अंधेरे में रखकर अपनी दस्तावेजों को गलत तरीके से प्रस्तुत कर रहे हैं। इसकी उच्च स्तरीय जांच होनी चाहिए। बंधु ने कहा है कि अवांछित तत्व न केवल राजधानी Ranchi या राज्य के अन्य शहरों के अंचल कार्यालयों और संबंधित कार्यालयों में दस्तावेजों की हेराफेरी कर रहे हैं, बल्कि अधिकारियों कर्मचारियों की मिली भगत से कोलकाता जैसे शहरों में भी जाकर भ्रष्टाचार के बलबूते जमीन के दस्तावेजों की हेराफेरी कर रहे हैं। धन्यवाद।